ये वाला जो है हाईलाइट करने के लिए, मान लीजिए हमारा टेक्स्ट लिखा हुआ है ये और इतना को मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ, ठीक, इतना को हाईलाइट करना चाहता हूँ तो मेरे को यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा और उसमें से कोई भी एक कलर को चूज करना पड़ेगा। तो मैं जब चूज करता हूँ तो बैकग्राउंड में ये हाईलाइट हो जाएगा, आपका टेक्स्ट हाईलाइट हो जाएगा। ओके, आपका टेक्स्ट हाईलाइट हो गया। तो मैं सिलेक्ट करके फिर से हाईलाइट में क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिकली ये टेक्स्ट हाईलाइट हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट हम देखेंगे कि इसके साइड में फिर से और एक ए के नीचे कुछ कलर का ऑप्शन आया है। तो इसका मतलब ये है कि टेक्स्ट का फॉन्ट को चेंज करना है, सॉरी टेक्स्ट का font colour को चेंज करना है। मान लीजिए मैं इतना को सिलेक्ट किया हूँ, सिलेक्ट करने के बाद जब ये फॉन्ट का कलर पे सिलेक्ट किया हूँ, ऑप्शन पे क्लिक किया हूँ तो कई सारे कलर का ऑप्शन दिखा रहा है। और इसमें अगर हमारा माउस पॉइंटर को जब जब घुमाएंगे तो हमारा सिलेक्टेड टेक्स्ट का कलर भी चेंज होता जाएगा और जो हमको अच्छा लगे उसको हम क्लिक कर देंगे तो हमारा सिलेक्टेड डॉक्यूमेंट का कलर, सिलेक्ट सिलेक्टेड टेक्स्ट का कलर चेंज होना नज़र आएगा। नेक्स्ट ये दिख रहे होंगे, ये change case में change case कहते हैं, ये सेक्शन को change case बटन भी कहते हैं। तो इसका काम होता क्या है, मान लीजिए आपने सारे डॉक्यूमेंट लिख दिए हैं, चार पांच पेज लिख लिए हैं, लेकिन आप स्मॉल लेटर में लिख लिए। आपको लिखना चाहिए था कैपिटल लेटर में, सारे लेटर कैपिटल होना चाहिए था, लेकिन आप स्मॉल लेटर में लिख लिए। तो इस केस में आप क्या करेंगे, पूरा का पूरा डिलीट करेंगे, फिर से टाइप करना शुरू करेंगे? नहीं, ऐसे नहीं, कभी भी ऐसी गलती मत कीजिए। तो मैं आपको एक छोटा सा ट्रिक बताता हूँ वो, और वो ट्रिक यहाँ पे छिपा हुआ है। तो आप क्या करिएगा कि ये सारे टेक्स्ट को, यानी कि जितना टेक्स्ट आप कैपिटल लेटर में कन्वर्ट करना चाहते हैं उतना टेक्स्ट को आप सिलेक्ट कीजिएगा। कर, सिलेक्ट करने के बाद आप इस ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा। जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने ढेर सारे ऑप्शन अवेलेबल हो जाएगा। तो आप अपर केस में जब क्लिक करेंगे तो आप जितना भी स्मॉल लेटर में टाइप किए होंगे सारे डॉक्यूमेंट्स कैपिटल लेटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, अगर मान लीजिए आपने क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो आया सेंटेंस केस, तो इसमें जब हम क्लिक करते हैं तो हर एक सेंटेंस का पहला लेटर कैपिटल होगा। देखिए पहला लेटर कैपिटल है, पहला लेटर कैपिटल है, पहला लेटर कैपिटल है, कैपिटल है, कैपिटल है। और जब हम यहाँ पे लोअर केस में क्लिक करेंगे तो सारे लेटर्स लोअर केस में आ जाएंगे, स्मॉल लेटर हो जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक किए तो दिख रहे हैं पहला लेटर भी स्मॉल में आ गया और जितना सारे लेटर यहाँ पे अवेलेबल है इस पैराग्राफ में तो सारे के सारे स्मॉल लेटर में कन्वर्ट हो गया। फिर और एक ऑप्शन है यहाँ पे कैपिटलाइज ईच वर्ड। इसका मतलब होता है हर एक वर्ड का पहला लेटर कैपिटल होगा। यहाँ पे जब क्लिक करते हैं तो देखिए ये वर्ड का पहला लेटर कैपिटल है, ये वर्ड का पहला लेटर कैपिटल है। तो फिर से अगर मान लीजिए आपको पहला लेटर अगर छोटा करना, टॉगल में क्या होता है कि हर एक वर्ड का पहला लेटर यानी स्टार्टिंग लेटर स्मॉल हो जाता है। टॉगल केस में हर एक वर्ड का स्टार्टिंग लेटर स्मॉल हो जाता है और बाकी सब कैपिटल रहेगा। चलिए हम क्लिक करके देखते हैं कि उसमें होता क्या है। जब हम इसको क्लिक किए तो दिख रहे हैं ये वर्ड में ओ एन ऑन में क्या हुआ कि पहला लेटर छोटा हो गया और टी एच ई द में आपका पहला लेटर छोटा हो गया और इंसर्ट में फर्स्ट लेटर आपका छोटा गया, स्मॉल हो गया है। ये ट्रिक अगर आप अपनाएंगे, जानेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो आपका समय बच सकता है।